Hello friends, welcome my YouTube channel. तो दोस्तों, आज के वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम केंद्रीय बजट 2021 से संबंधित सभी महत्वपूर्ण पॉइंट्स जानेंगे। तो वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाला है, तो इसलिए वीडियो पूरे एंड तक देखते रहिए। और देखिए, अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही उसके साइड में बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, जिससे कि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बजट के बारे में कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स बता देता हूँ, जहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो देखिए, सबसे पहले बात करें कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 में भारतीय केंद्रीय बजट को वार्षिक वित्तीय विवरण के रूप में निर्दिष्ट किया गया है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि जो भारत का केंद्रीय बजट है तो इसे भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में रखा गया है? अनुच्छेद 112 में। देखिए, भारतीय गणराज्य का वार्षिक बजट होता है जिसे प्रत्येक वर्ष फरवरी के पहले कार्य दिवस को भारत के वित्त मंत्री द्वारा संसद में पेश किया जाता है। तो जो वार्षिक बजट होता है, केंद्रीय बजट होता है, कब पेश किया जाता है? फरवरी के पहले कार्य दिवस में, यानी कि 1 फरवरी को। अब देखिए, आगे बता दूं कि 7 अप्रैल 1860 को देश का पहला बजट ब्रिटिश सरकार के वित्त मंत्री जेम्स विल्सन ने पेश किया था। तो ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि भारत का पहला बजट किसने पेश किया था? जेम्स विल्सन ने पेश किया था 7 अप्रैल 1860 को। आगे बात करें, स्वतंत्रता के बाद देश का पहला बजट पहले वित्त मंत्री आर के षणमुखम चेट्टी ने 26 नवंबर 1947 को पेश किया था। तो देखिए, बात करें, अगर आपसे पूछा जाए कि स्वतंत्रता के बाद यानी कि आज़ादी के बाद पहला बजट किसने पेश किया था, तो आर के षणमुखम चेट्टी ने पेश किया था 26 नवंबर 1947 को, याद रखना है। अब देखिए, बात करें कि गणतंत्र भारत का पहला 1950 को। और देखिए, बता दूं कि मोरारजी देसाई ने अब तक सर्वाधिक 10 बार बजट पेश किया है। 6 बार वित्त मंत्री रहते हुए और 4 बार उप उप प्रधानमंत्री रहते हुए उन्होंने ऐसा किया था। तो सर्वाधिक बजट किसने पेश किया था अभी तक? मोरारजी देसाई ने पेश किया है 10 बार, याद रखना है। आगे बात करें बात करें गणतंत्र भारत का पहला बजट यानी कि 26 जनवरी 1950 के बाद का पहला बजट किसने पेश किया था? तो जॉन मथाई ने पेश किया था 28 फरवरी 1950 को। तो मैंने जो आपको तीन नाम बताए हैं कि भारत का पहला बजट जेम्स विल्सन ने पेश किया था, स्वतंत्रता के बाद का पहला बजट आर के षणमुखम चेट्टी ने पेश किया था और गणतंत्र भारत का पहला बजट जॉन मथाई ने पेश किया था। तो आपको तीनों नाम याद रखने हैं, तीनों ही महत्वपूर्ण हैं। और देखिए, आगे बता दूं कि अभी तक सबसे ज़्यादा बार बजट पेश करने का रिकॉर्ड किसने बनाया था? मोरारजी देसाई ने अभी तक सबसे ज़्यादा बार 10 बार बजट पेश किया था। 6 बार वित्त मंत्री रहते हुए और 4 बार उप प्रधानमंत्री रहते हुए उन्होंने ऐसा किया था, याद रखना है। आगे बात करें तो देखिए, निर्मला सीतारमण केंद्रीय बजट पेश करने वाली पहली महिला पूर्णकालिक वित्त मंत्री हैं, लेकिन उनसे पहले इंदिरा गांधी ने 1970-71 में बजट पेश किया था, लेकिन वह उस समय देश की प्रधानमंत्री थी और वित्त मंत्रालय का प्रभार भी संभाला था। तो देखिए, मैं आपको बता दूं, अगर आपसे पूछा जाए कि भारत की पहली महिला वित्त मंत्री कौन थी जिन्होंने कि सबसे पहले बजट पेश किया था, तो इंदिरा गांधी थी, लेकिन उस समय वह भारत की प्रधानमंत्री थी, तो प्रधानमंत्री रहते हुए उन्होंने बजट पेश किया था। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि भारत की पहली महिला पूर्णकालिक वित्त मंत्री कौन थी, यानी कौन है, तो निर्मला सीतारमण है। तो याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं। तो देखिए, बात करें बजट 2021-22 की, यानी कि वित्त वर्ष 2021-22 का जो बजट पेश किया गया है, तो इससे संबंधित सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो इसलिए आप वीडियो पूरा ध्यान से एंड तक देखते रहिए। तो देखिए, बात करें 2021 का बजट किसने पेश किया, तो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने पेश किया है और इन्होंने तीसरी बार बजट पेश किया, यानी कि इससे पहले इन्होंने 2019 में, 2020 में और अब तीसरी बार 2021 में बजट पेश किया है। ध्यान रखना है। देखिए, पिछले साल की तुलना में इस बार बजट पेश करने का तरीका कुछ अलग था। कोरोना संक्रमण से बचने के लिए वित्त मंत्री ने इस बार पेपरलेस बजट पेश किया है। तो देखिए, 2021 का जो बजट पेश किया गया है यह पेपरलेस था, यानी कि इसमें किसी भी कागज़ का उपयोग नहीं किया गया। देखिए, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी के हाथ में बही खाता की जगह एक टैब था जो लाल रंग के सुनहरे कवर में बंद था। लोकसभा में इसी टैब के सहारे बजट पेश किया गया है, तो ध्यान रखना है। बजट के लिए यूनियन बजट नाम का मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है। इस ऐप पर बजट से जुड़े दस्तावेज मौजूद रहेंगे। तो देखिए, 2021 का जो बजट पेपरलेस किया गया, तो इसके लिए एक यूनियन बजट नाम से एक, एक ऐप लॉन्च किया गया है। इसी ऐप पर बजट से संबंधित सभी दस्तावेज मौजूद किए गए हैं। देखिए, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने इस बार एक घंटे पचास मिनट का बजट भाषण दिया है, जो कि इनके द्वारा दिया गया सबसे छोटा बजट भाषण था। ध्यान रखना है। तो चलिए आगे देखते हैं। तो यहाँ पर बात करें रेलवे की, तो देखिए रेलवे क्षेत्र को एक लाख दस हज़ार पचपन करोड़ रुपए का आवंटन किए गए हैं। तो ध्यान रखना है कि रेलवे क्षेत्र को कितने करोड़ रुपए दिए गए हैं, एक लाख दस हज़ार पचपन करोड़ रुपए रेलवे के विस्तार के लिए दिए गए हैं। देखिए, मेट्रो के लिए ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है, जिसमें दो तरह की मेट्रो सेवाएं शुरू की जाएंगी, मेट्रो लाइट और मेट्रो नियो। और देखिए, दिसंबर 2023 तक सभी ब्रॉड गेज लाइनों का इलेक्ट्रिफिकेशन किया जाएगा। और देखिए, रेलवे के लिए राष्ट्रीय योजना 2030 लागू की जाएगी। तो ध्यान रखना है कि रेलवे के लिए राष्ट्रीय मिशन 2030 लागू किया गया है। आगे बात करें सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय के लिए एक लाख अट्ठारह हज़ार एक सौ एक करोड़ रुपए का बजट आवंटित किया गया है। तो ध्यान रखना है कि सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय के लिए कितने रुपए दिए गए हैं? एक लाख अट्ठारह हज़ार एक सौ एक करोड़ रुपए, जिसमें कि अगले साल यानी कि 2022 में 8,500 किलोमीटर सड़क निर्माण होगा, जिसमें कि तमिलनाडु में 1.03 लाख करोड़ रुपए की लागत से 3,500 किलोमीटर लंबा हाईवे बनेगा और केरल में 1100 किलोमीटर नेशनल हाईवे के लिए पैंसठ हज़ार करोड़ रुपए दिए गए हैं और असम राज्य में 1300 किलोमीटर हाईवे के लिए चौंतीस हज़ार करोड़ करोड़ रुपए का प्रोविज़न किया गया है। इसके बाद बात करें पश्चिम बंगाल की, तो पश्चिम बंगाल के लिए पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए की लागत से 675 किलोमीटर हाईवे बनाने का प्रोविज़न किया गया है। उसके बाद असम और पश्चिम बंगाल के टी वर्कर्स के लिए एक हज़ार करोड़ रुपए दिए गए हैं। तो आपको सभी पॉइंट याद रखने हैं, सभी महत्वपूर्ण हैं। चलिए आगे देखते हैं। बात करें स्वास्थ्य की, तो देखिए स्वास्थ्य क्षेत्र के लिए दो लाख तेईस हज़ार आठ सौ छियालीस करोड़ रुपए का बजट रखा गया है। यानी कि स्वास्थ्य क्षेत्र के लिए कितनी राशि दी गई है? दो लाख तेईस हज़ार आठ सौ छियालीस करोड़ रुपए, ध्यान रखना है। और देखिए वैक्सीन के लिए पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए का फंड रखा गया है, यानी कि कोरोना वैक्सीन के लिए अलग से पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए दिए गए हैं। और देखिए देश में पिछहत्तर हज़ार नेशनल हेल्थ सेंटर बनेंगे, जो कि महत्वपूर्ण है, ध्यान रखना है। और देखिए देश के 602 जिलों में क्रिटिकल केयर हॉस्पिटल शुरू किए जाएंगे। इसी के साथ देखिए इंटीग्रेटेड हेल्थ इंफॉर्मेशन पोर्टल शुरू किया जाएगा ताकि पब्लिक हेल्थ लैब्स को कनेक्ट कर सके। पंद्रह हेल्थ इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर शुरू किए जाएंगे, नो बायो सेफ्टी लेवल और तीन लैब शुरू की जाएंगी। तो आपको सभी पॉइंट याद रखने हैं, सभी महत्वपूर्ण हैं। चलिए आगे देखते हैं। शहरी जल जीवन मिशन के लिए पाँच साल में 2.87 लाख करोड़ रुपए खर्च होंगे, जिससे पाँच साल में 2.86 करोड़ घरों में नल से पानी मिलेगा। तो ध्यान रखना है कि शहरी जल जीवन मिशन के लिए पाँच साल के लिए कितनी राशि दी गई है? 2.87 लाख करोड़ रुपए। इसी के साथ स्वच्छ भारत मिशन के लिए एक लाख इकतालीस हज़ार छः सौ अठहत्तर करोड़ रुपए दिए गए हैं, ध्यान रखना है। और देखिए प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना के लिए चौंसठ हज़ार एक सौ अस्सी करोड़ रुपए का बजट आवंटन किया गया है, तो ध्यान रखना है। आगे बात करें कचरा प्रबंधन के लिए 1.78 लाख करोड़ रुपए दिए गए हैं, जो कि पाँच साल में खर्च होंगे और अगले तीन साल में सौ जिलों में पाइपलाइन से गैस की सप्लाई होगी। देखिए दस लाख से ज़्यादा आबादी वाले बयालीस शहरों में वायु प्रदूषण से निपटने के लिए दो हज़ार दो सौ सत्रह करोड़ रुपए दिए गए हैं, ध्यान रखना है।
और देखिए गांवों में इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत करने के लिए चालीस हज़ार करोड़ रुपए दिए गए हैं। और इसके बाद रक्षा बजट में 3.47 लाख करोड़ रुपए दिए गए हैं। तो ध्यान रखना है कि रक्षा बजट के लिए कितनी राशि दी गई है, 3.47 लाख करोड़ रुपए। और देखिए परिवहन मंत्रालय के लिए 1.08 लाख करोड़ रुपए रखे गए हैं। इसके बाद बात करें पब्लिक बस के लिए, तो पब्लिक बस के लिए अट्ठारह हज़ार करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। बात करें देखिए पुराने वाहनों के लिए नई स्क्रैप पॉलिसी आएगी, जिसके तहत 15 साल पुराने कमर्शियल और 20 साल पुराने निजी वाहनों का फिटनेस टेस्ट होगा। और पीएलआई स्कीम के लिए 5 साल में 1.97 लाख करोड़ रुपए दिए गए हैं। तो ध्यान रखना है। और देखिए उज्ज्वला स्कीम के तहत जो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना है, तो इसके तहत और 1 करोड़ घरों में रसोई गैस सिलेंडर का कनेक्शन दिया जाएगा। आगे बात करें बात करें कृषि की, तो देखिए कृषि में वर्ष 2021-22 में खेती के लिए 16.5 लाख करोड़ रुपए का कर्ज दिया जाएगा, ध्यान रखना है। और देखिए ऑपरेशन ग्रीन स्कीम में जल्द खराब होने वाली 22 फसलें शामिल की जाएंगी और कोच्चि, चेन्नई, विशाखापट्टनम, पारादीप और पेटुआ घाट जैसे शहरों में 5 बड़े फिशिंग हार्बर बनेंगे और 1000 और मंडियों में इलेक्ट्रॉनिक तरीके से कारोबार होगा और मंडियों को इंटरनेट से जोड़ा जाएगा। तो ये कृषि में बातें कही गई हैं। आगे बात करें बात करें शिक्षा की, तो शिक्षा का कुल बजट तिरानवे हज़ार दो सौ चौबीस करोड़ रुपए रखा गया है। यानी कि शिक्षा के क्षेत्र के लिए कितने रुपए की राशि दी गई है, तिरानवे हज़ार दो सौ चौबीस करोड़ रुपए, ध्यान रखना है। और देखिए शिक्षा के लिए उच्च शिक्षा आयोग का गठन होगा और पंद्रह हज़ार स्कूलों को आदर्श स्कूल बनाया जाएगा। नेक्स्ट है देश में करीब 100 नए सैनिक स्कूल खोले जाएंगे। तो जो मैं आपको सही पॉइंट बता रहा हूँ सभी महत्वपूर्ण है, सभी ध्यान रखने हैं। इसके बाद बात करें देखिए लद्दाख में हायर एजुकेशन के लिए लद्दाख के लेह में सेंट्रल यूनिवर्सिटी बनाई जाएगी और आदिवासी क्षेत्रों में सात सौ अट्ठावन एकलव्य मॉडल स्कूलों में सुविधाओं का सुधार होगा। और अनुसूचित जाति के लिए 4 करोड़ बच्चों के लिए 6 साल में 35,219 करोड़ रुपए खर्च होंगे, जो कि महत्वपूर्ण है। और देखिए आदिवासी बच्चों के लिए पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप भी लाई जाएगी। तो सही पॉइंट याद रखने हैं, सही महत्वपूर्ण है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए वर्ष 2020-21 में राजकोषीय घाटा जीडीपी का 9.5% निर्धारित किया गया है और वर्ष 2021-22 में राजकोषीय घाटा जीडीपी का 6.8% होने का अनुमान है, ध्यान रखना है। और वर्ष 2025-26 तक राजकोषीय घाटा जीडीपी का 4.5% लाने का लक्ष्य रखा गया है। तो महत्वपूर्ण है, ध्यान रखना है। आगे बात करें, देखिए जो 75 साल से ऊपर के बुजुर्ग हैं, अगर उन्हें जो पेंशन से ही कमाई का जरिया है उनका, तो उन्हें अब इनकम टैक्स नहीं देना पड़ेगा, उन्हें टैक्स में राहत दी जाएगी। ध्यान रखना है जो 75 साल से ऊपर के बुजुर्ग हैं।
और देखिए, देश की जो अगली जनगणना होगी तो इसकी जो प्रक्रिया होगी वो डिजिटल होगी, जिसके लिए सरकार 3760 करोड़ रुपए देगी। और देखिए, वर्ष 2021-22 में एक हाइड्रोजन एनर्जी मिशन शुरू करने का प्रस्ताव किया गया है, जिसके तहत ग्रीन पावर स्रोतों से हाइड्रोजन को पैदा किया जा सकेगा। आगे बात करें, वित्त मंत्री ने पूंजीगत व्यय के लिए 5 लाख करोड़ रुपए से अधिक के बजट का ऐलान किया है। ये ऐलान पिछले बजट से 30% अधिक है। और देखिए, सरकारी बैंकों के लिए 20,000 करोड़ रुपए का ऐलान किया गया है और रिसर्च फाउंडेशन के लिए 50,000 करोड़ रुपए की राशि आवंटित की गई है। ध्यान रखना है। इसी के साथ डिजिटल पेमेंट के लिए 1500 करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है। देखिए, बैंक डूबने पर अब 1 लाख की बजाय 5 लाख रुपए की राशि आवंटित की जाएगी। तो देखिए, पहले क्या होता था, अगर कोई बैंक डूब जाती थी तो ग्राहक को सिर्फ 1 लाख रुपए की राशि मिलती थी, लेकिन इसे बढ़ाकर अब 5 लाख रुपए कर दिया गया है। देखिए, इंश्योरेंस एक्ट 1938 में बदलाव किए जाएंगे। इंश्योरेंस सेक्टर में एफडीआई को 49% से बढ़ाकर 74% किया जाएगा। और देखिए, इसी के साथ सरकार मर्चेंट शिप्स को भी बढ़ावा देगी, जिसके लिए 1624 करोड़ रुपए का बजट आवंटित किया गया है। तो ध्यान रखना है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। ये थे दो बजट 2021 से संबंधित सभी महत्वपूर्ण पॉइंट्स। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।